दोस्तों, आज हम पढ़ाई की बात नहीं करेंगे, लेकिन जीवन में सक्सेस की बात करेंगे। आखिर सक्सेस क्यों ज़रूरी है? आखिर जीवन में हमें क्यों सफल होना चाहिए? पिछले 20 से 25 साल के अध्ययन के दौरान और 10 साल के अध्यापन के दौरान जो मैंने सीखा है, उसी की चर्चा करेंगे। जैसा कि पीछे स्क्रीन पर देख रहे हैं, हमने कुछ गूगल से इमेज डाउनलोड किया है, सफलता के लिए इच्छा शक्ति ज़रूरी क्यों? सक्सेस के लिए क्या ज़रूरी है? सफलता पाने के लिए विचारों को बदलना क्यों ज़रूरी है? जीवन में लक्ष्य होना क्यों ज़रूरी है? ऐसे ऐसे चीज़ आप बहुत सारे गूगल पर देखते हैं, लेकिन ये ज़्यादा देर तक हमारे दिमाग में नहीं रहता है। आखिर क्यों? इसी की चर्चा करेंगे। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा। ये वीडियो प्रचार के लिए नहीं है, या मैं इस वीडियो में अपने कोचिंग का प्रचार करने नहीं जा रहा हूँ। ये वीडियो एक दिल की बात है जो दिल से निकलती है, उसी की चर्चा करेंगे। मैं भी आप सबकी तरह एक छोटे से गाँव से हूँ, जिस गाँव में आज भी बुनियादी शिक्षा की बहुत कमी है, लेकिन जीवन में मैंने कभी हार नहीं माना। जीवन में बहुत असफलता देखी है। आईएएस का पेपर दिया, उसमें भी असफल हुआ। पीसीएस का पेपर दिया, असफल में भी है। मतलब सैकड़ों असफलता हमने देखा है। सैकड़ों असफलता देखने के बाद भी आज मैं सफल हूँ, आज मैं सक्सेस हूँ। इसके पीछे रीजन क्या है? इसके पीछे मूल मंत्र क्या है? इसी की चर्चा करूँगा। ये पूरी दिल की बात है, ये ऐसी बात नहीं है जो आपको कहीं भी मिल जाएगी। मैं बहुत सारे छात्र और छात्राओं को देखता हूँ जो एक बार असफल हो जाते हैं, दो बार असफल हो जाते हैं, तीन बार असफल हो जाते हैं, तो वह निराश होकर घर बैठ जाते हैं। क्या वो सही करते हैं? कभी सोच के बताइएगा। एक छोटा बच्चा जो बार-बार गिरता है, फिर वो खड़ा हो जाता है। हम उन छोटे बच्चों से क्यों नहीं सीखते हैं? जब वो बार-बार गिरने के बावजूद भी खड़ा हो जाता है, तो हम क्यों नहीं खड़ा होते हैं? हम कुछ जरूर सोचते हैं दोस्तों। हम सोचते क्या है उसी की चर्चा मैं करूँगा। हम सोचते हैं कि फलाना की नौकरी इसलिए हो गया क्योंकि उसका सेटिंग था, फलाना का जेआरएफ इसलिए हो गया क्योंकि वह रिजर्व कैटेगरी में था।
यानी अपनी असफलता को दूसरे के माध्यम से पर्दा को ढक देते हैं, लेकिन ज्ञान का वास्तविक मतलब ही हम नहीं समझते। ज्ञान का वास्तविक मतलब क्या होता है दोस्तों? जो मैंने सीखा है, ज्ञान सफलता और असफलता से परे होता है। अगर आपके पास ज्ञान है और वो भी वास्तविक ज्ञान है, तो फिर आपको किसी के दासत्व बन, दासत्व की प्रवृत्ति अपनाने की कोई जरूरत नहीं है। आपको किसी के अधीन बनने की जरूरत नहीं है। आपको किसी की जी हजूरी करने की जरूरत नहीं है। आप वन मैन आर्मी हो, लेकिन आपके पास टैलेंट तो हो, आप नॉलेज तो रखते हो, आप संपूर्णता के काबिल तो हो। एक बार बन को, बन के देखो। आज डिजिटल का युग है और इस युग में भी अपने आप को अगर हम साबित नहीं कर पाते हैं तो ये हम सबकी गलती है दोस्तों। और सबसे बड़ी बात है यहां पे, हम सफल क्यों नहीं होंगे और जीवन में दोस्तों सफलता क्यों जरूरी है, आज का टॉपिक मैंने लिया है और ये दिल की बात करूंगा। ये आज आपको पता नहीं चलेगा। आज लगभग दो ढाई सौ बच्चे जो मेरे पास पढ़ रहे हो, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तरीके से, और भी बच्चे जो हमारा वीडियो देखते हो, आज पूरी वीडियो दिल से जरूर देखना। ये दिल की आवाज है। आज से तीन चार साल बाद जब आप ही के दोस्त अच्छे पोस्ट पर रहेंगे और आप खुदा ना खास्ता किसी कारण से उसके बराबर नहीं पहुंच पाए, तो आप लिख के ले लो, आप उनसे बात भी नहीं कर पाओगे। यही नियति है। दूसरी बात, आप क्यों नहीं सफल हो सकते हो? दोस्तों, मैं इतना जानता हूं कि अगर आप ठान लिया ना तो आप सफलता प्राप्त कर सकते हो। मैंने ऐसे बहुत सारे बच्चों को देखा है और उनका मैंने इंटरव्यू भी तैयार किया है, जिन्हें गोदान और मैला आंचल के सिवा कुछ भी पता नहीं था, और वो आज पीजीटी हिंदी है, आज जेआरएफ पीएचडी और दिल्ली विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर बन चुके हैं। रियल वास्तविक स्थिति उन छात्रों का मैं जानता हूं, आप नहीं जानते हो। जब मेरे पास आए थे तो उनकी क्या स्थिति थी, तो कभी ये मत सोचना आप सब कि आप नहीं कर सकते हो, आप जीवन में सक्सेस नहीं कर सकते हो। मैंने अपने जीवन में सैकड़ों बच्चों को सक्सेस होते हुए देखा है और ये मैं प्रमाण के साथ बात कर रहा हूँ। मेरे स्क्रीन पे आप पीछे के वीडियो को देखोगे तो बहुत सारे सक्सेस बच्चों का मैंने फेसबुक पे, यूट्यूब पे फोटो लगा रखा है और वो फोटो मैंने प्रमाण के साथ लगाया। आज भी कहोगे तो उसका आधार कार्ड और आईडी प्रूफ और फोटो मैं दिखा सकता हूँ कि उन्होंने मेरे पास क्लास ज्वाइन किया था। ये सिर्फ प्रमाण के लिए, अगर वो कर सकता है तो फिर आप क्यों नहीं? आप किस बात के, आप सब पूरे भारत के छात्र और छात्राओं को आज मैं कहता हूँ, आप किस कारण से अपने आप को असफल समझ रहे हो? किस कारण से सोचते हो कि आप सक्सेस नहीं कर पाओगे? किस कारण से सोचते हो कि आपको दिल्ली की सुविधाएँ नहीं मिल रही है? मैंने गाँव के बच्चे को सक्सेस होते हुए देखा है। गाँव से बहुत सारे बच्चे हैं, झारखंड के गाँव से, बिहार के गाँव से, उत्तर प्रदेश के गाँव से, राजस्थान के गाँव से, मध्य प्रदेश के गाँव से। गांव-गांव के बच्चों ने जे आर एफ निकाला है, नेट निकाला है और जिंदगी में उन्होंने सक्सेस की बुलंदियों को हासिल किया है। तो जो भी बच्चे आज तैयारी करना शुरू किए हो, आज मैं बिल्कुल ये नहीं कहूँगा कि आप मेरे पास पढ़ो, कहीं भी पढ़ो, लेकिन सही डायरेक्शन दोस्तों एक बहुत मायने रखता है। सच का सामना करना। मैं बहुत सारे बच्चों में देखता हूँ वो सच का सामना ही नहीं कर पाते हैं। मैं अपनों भी बच्चों में देखता हूँ, जब मैं टेस्ट लेता हूँ तो बच्चे टेस्ट से ही क्विट कर जाते हैं, टेस्ट देते ही नहीं है, अपने पावर को जानना ही नहीं चाहते हैं, अपनी कमियों को जानना ही नहीं चाहते हैं और उसी कमियों के साथ ख्याली पुलाव बनाते रहते हैं और हर बार असफल होते हैं। और वो असफलता के लिए खुद जिम्मेदार नहीं मानते हैं, पूरी दुनिया को जिम्मेदार ठहरा देते हैं। नेट की कमी थी, फलना की कमी थी, ढेकाना की कमी थी, रिजल्ट नहीं हुआ। तो अगर मैं असफल हूँ इसके लिए मैं जिम्मेदार हूँ। सबसे पहले खुद का जिम्मेदार होना बहुत जरूरी है दोस्तों। अगर मैं आईएएस नहीं बन पाया तो इसके लिए मैं जिम्मेदार हूँ, ना कि समाज जिम्मेदार है, व्यवस्था जिम्मेदार है। अगर एक सीट भी है तो यह ताकत रखो कि वो सीट आपका है, आपसे कोई छीन नहीं सकता है। ये मैं डंके की चोट पे कहता हूँ। और पिछले पंद्रह साल और पिछले दस साल के अध्यापन के अनुभव से कहता हूँ। बहुत सारे मैं भोले बच्चों को देखा हूँ जो बड़े उम्मीद के साथ मेरे पास आते हैं और मुझ पे विश्वास करके लगातार मेहनत करते हैं। कभी-कभी एक बार में सफलता नहीं मिलती, लेकिन वो छोड़ते नहीं है। मांझी द माउंटेन मैन बन जाते हैं और कहते हैं जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। एक बड़ा अच्छा प्रभावित किया हमारे छात्र है जयप्रकाश, उन्होंने लिखा कि सर जब तक तोड़ेंगे नहीं जब तक तब तक छोड़ेंगे नहीं। दोस्तों मार्क्स का एक बहुत फेमस स्टेटमेंट है, दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, तुझे खोने को कुछ नहीं है, पाने को सारा संसार है। मैं पूरे भारतवासी के छात्र और छात्राओं को आज कहना चाहता हूँ, दोस्तों तुझे खोने को कुछ नहीं है, आपको खोने को कुछ नहीं है। क्या खोगे? एक टीचर को ऑनलाइन टीचर वैसे भी सस्ता है, कितना दे दोगे? लेकिन अगर सही टीचर मिल गया तो पाने को सारा संसार है। जब मैं किसी बच्चों के सक्सेस, बच्चों के चेहरे पर खुशी देखता हूँ तो अंदर से खिल उठता हूँ, लगता है मेरा मेहनत सफल हो गया। जो बच्चे सफल नहीं होते हैं उनके साथ कोई खड़ा हो कि नहीं खड़ा हो, मैं जरूर खड़ा होता हूँ और मैं कहता हूँ फिर से खड़ा हो। कोई भी असफलता दोस्तों एक कोमा होता है, जिंदगी में फुल स्टॉप नहीं होता है, जिंदगी का अंत नहीं होता है। अब सोचो, मैं भी यही सोच लेता, आईएएस में असफल हो गया और जिंदगी का अंत मान लेता तो मेरे पीछे डिजिटल बोर्ड नहीं होता, सामने लाखों का कैमरा लगा नहीं होता, रूम में एसी नहीं लगा होता, क्योंकि मैंने जीवन में हार मानना नहीं सीखा। कितना भी असफल हुआ हूँ, मैंने कहा फिर उठ के, हम में भी कमियाँ हैं, ऐसा नहीं कि हम में कमियाँ नहीं है, हम परफेक्ट हैं, बहुत सारी कमियाँ हैं। मैं अपने बच्चों को भी क्लास में बोलता हूँ कि अगर मुझमें कोई कमी लगे तो बता दो। हम ऐसे एटीट्यूड वाले टीचर नहीं है कि कोई बच्चों ने अगर पूछ दिया कि सर इसमें ये कमी है, ये होना चाहिए, तो मैं बुरा मानता हूँ। मैं बहुत उस बच्चों को शाबाशी प्रदान करता हूँ, खुशी व्यक्त करता हूँ, वाह तुमने गलती ढूंढा, और उसको फिर से अपने आप को सही करता हूँ। दोस्तों शिक्षण में ही अधिगम निहित होता है। एक शिक्षक जीवन भर पढ़ते रहता है।
ऐसा नहीं है कि शिक्षक हर चीज का विद्वान हो सकता है, हम हो सकते हैं, बस आपसे थोड़ा एक्सपीरियंस ज्यादा है, बस थोड़ा आपसे पढ़ने का स्टाइल अलग है, रणनीति अलग है। दोस्तों, सफलता के लिए मायने ये नहीं रखता है कि आप कितने घंटे पढ़ रहे हो। सफलता के लिए मायने रखता है आपकी सही रणनीति क्या है, आपकी सही सोच क्या है, आपका सही समर्पण क्या है, आप किस तरह से पढ़ाई को लेते हो। पढ़ाई भी लोग दो तरीके से करते हैं, एक पेपर को पढ़ना होता है, एक सब्जेक्ट को पढ़ना होता है और दूसरा अध्ययन करना होता है। पढ़ने में और अध्ययन करने में बहुत अंतर होता है। जब मैं बच्चों को कहता हूँ कि ऑब्जेक्टिव सेक्शन को पाँच बार लिख के भेजो, आठ बार लिख के भेजो, कुछ बच्चे जो समर्पित होते हैं जरूर लिख के भेजते हैं। कुछ बच्चे को लगता है क्यों लिखूं, किस लिए लिखूं, मुझे तो याद हो गया। यानी कभी-कभी क्या होता है, ओवर कॉन्फिडेंस हमें ले डूबता है। और कभी-कभी यह भी होता है एक टीचर पे हम बिल्कुल विश्वास नहीं करते हैं, मार्केट के भूल भुलैये में घूमते रहते हैं। मैं उन सारे छात्रों को कहना चाहूँगा, जरूर आप मार्केट को घूमिए, जरूर चीजों को देखिए, लेकिन एक चीज पे फोकस जरूर कीजिए। वो मैंने भी किया है, मैं भी आपकी तरह हिस्ट्री में भी जेआरएफ हूँ, हिंदी में भी जेआरएफ हूँ और बुद्धिज्म में भी जेआरएफ। ये मैं घमंड के साथ नहीं कहता हूँ, ये बात इसलिए कहता हूँ कि ये तीनों सब्जेक्ट में जेआरएफ करना आसान नहीं है, लेकिन हमारी रणनीति उत्तम थी। हम अपने अंदर की कमियों को देखते थे और हर टेस्ट को बनाते थे। कोई बात नहीं, चाहे पाँच ही सवाल बने, लेकिन मुझे पता तो चलता था कि यहाँ पर ये हमारी कमियाँ हैं और उस कमियों को दूर करने में लग जाते थे। आप सब भी अपने कमियों को अच्छी तरीके से जानते हो। दोस्तों, आप में क्या अच्छाई है, क्या बुराई है, ये सिर्फ आप जान सकते हो, कोई टीचर नहीं जान सकता है। तो अपना गुरु आप स्वयं हो। मैंने भी ये देखा है, बहुत बार लगता था कि मैं बार-बार असफल क्यों हो जा रहा हूँ। हमारे गुरुदेव थे, उन्होंने कहा कि विप्लव, मैं क्या बताऊँ तुम्हारे बारे में? तुम खुद अपने अंदर झांको, तुम में क्या कमियाँ हैं, तुम में पॉजिटिव पॉइंट क्या है और नेगेटिव पॉइंट है। नेगेटिव पॉइंट पर ए के फोर्टी सेवन चलाओ। मेरे गुरु ने कहा था, आज भी याद है कि नेगेटिव पॉइंट पर ए के फोर्टी सेवन चलाओ, यानी कि तुम में जो कमियाँ हैं उस कमियों पर सीधे प्रहार करो और तब तक प्रहार करते रहो जब तक कि वो पूरी कमियाँ पूर्ण रूप से खत्म ना हो जाए। दोस्तों, मैंने किया, यद्यपि कहीं मुझे सफलता मिली, कहीं असफलता मिली, तो मैंने कहा कि सफलता और असफलता से परे होता है ज्ञान। अगर आपके पास नॉलेज होगा ना, तो आपको कभी जरूरत नहीं होगा किसी के अधीन काम करने की, किसी की गुलामी करने की। आप जहाँ खड़े हो जाओगे ना, लाइन वहीं से शुरू होगा। ये लिख लो। और मैं ये नहीं कहता हूँ मैं बहुत बड़ा सफल व्यक्ति हूँ, लेकिन दाल रोटी भर तो कमा ही लेता हूँ। किसी के अधीन नहीं हूँ, किसी का मोहताज नहीं हूँ, अपने मेहनत पे विश्वास रखता हूँ, रात रात भर काम करता हूँ, दिन दिन भर काम करता हूँ। काम का कोई अंत नहीं होता है। कभी कभी तो मैं कोई टॉपिक तैयार करने बैठता हूँ, तीन बज जाता है, चार बज जाता है, पता नहीं चलता, लेकिन अंदर की शक्ति मुझे जगाए रखती है। कहता है ना, सपने वो नहीं होते हैं। कलाम जी ने कहा था कि जो हम सपने वो नहीं होते हैं जो हम नींद में देखते हैं, सपने वो होते हैं जो हमें सोने नहीं देखते हैं। तो सोना भूल जाओ। जिंदगी में जब तक सक्सेस ना मिले, चाहे कितनी भी असफलता मिले, चैलेंज लड़ो। एक व्यक्ति एक विशेष से लड़ो, वो असफलता से, उससे सीधे टकराओ और चैलेंज करो कि जब तक तुमको हराएँगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, जब तक तुम पे विजय नहीं प्राप्त करेंगे तब तक मैं हार मान के नहीं बैठूँगा और तब तक जान लगा दूँगा। असफलता हमारे साथ क्या करता है? हमें थप्पड़ मार के दबा देता है, बार बार दबा देता है। एक बार थप्पड़ मार दिया, दो बार थप्पड़ मार दिया, तीसरा बार मारा कि खुश पलंग के नीचे, बेड के नीचे घुस गए, फिर जीवन में कभी निकले ही नहीं।
तो फिर जीवन में निकले ही नहीं, असफलता मस्त हो गया। हम जीवन भर डिप्रेशन में जीते हैं, हम जीवन भर सोचते रहते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं, हम तो इस चीज में असफल हो गए हैं, हमसे नेट ना होगा रे भैया, हमसे जेआरएफ नहीं होगा। आप क्यों नहीं बेड के नीचे से निकल के असफलता को चार थप्पड़ खींच के मारे हो? उसके लिए खड़ा रहना होगा, उसके लिए डरना छोड़ना पड़ेगा, उसके लिए पावर लगाना होगा, उसके लिए समर्पण दिखाना होगा। दोस्तों, मैंने कहा ही आज मैं कोई बात नहीं करूँगा, दिल की बात करूँगा। आपको कोई जरूरी नहीं है किसी के दास बनने का, आपको कोई जरूरी नहीं है किसी चीज पर विश्वास करने का, आपको जरूरी है खुद पर विश्वास करने का, आपको जरूरी है तो खुद की कमियों पर प्रहार करने का, आपका, आपको जरूरी है तो अच्छे मार्गदर्शक का, आपको जरूरी है अच्छे दोस्तों का, आपको जरूरी है ऐसे दोस्त जो आपकी कमियों को बताए। ऐसे दोस्त की जरूरत नहीं है जो आपको बर्गर पिज्जा पे आपने बर्गर खिलाया, कहा वाह तुम्हारे जैसे महान तो कोई है ही नहीं, तुम तो पूरे देश में विद्वान हो, फिर भी तुम्हारा रिजल्ट नहीं हुआ, इसलिए कि एनटीए ही गलत है, इसलिए यूपीएससी ही गलत है, बीपीएससी ही गलत है। ऐसे लोगों से दोस्त रहो। एक उपन्यास है हिंदी साहित्य में, परीक्षा गुरु, और एक पात्र बड़ा फेमस होता है, मदन मोहन। वो अपने चाटुकार दोस्तों में फंसे रहते हैं और उन्हें लगता है कि बस इतनी ही दुनिया है, लेकिन जब वास्तविक स्थिति पता चलती है ना, तब तक बहुत देर हो जाता है। दोस्तों, आप सबका मेरा तो एज खत्म हो गया हर एग्जाम का। कभी-कभी मैं भी बहुत दुखी होता हूं कि अगर मैं भी पंद्रह साल पहले यही सोच जो अभी आज बोल रहा हूं, यही सोच मेरे अंदर होता तो मैं और कहीं और बड़े पोस्ट पे होता, अच्छे जगह पर होता। तो जब भी कोई बड़े आपका अपना एक्सपीरियंस बताए तो उसे सुना जरूर करो और कोशिश करो कि उसे अमल में लाएं, उसे अमल करें। आज से दो साल तीन साल बाद ये हमारी बात जो है आपको सही प्रतीत होगी। हो सकता है आज सही प्रतीत ना हो, हो सकता है आज हमारी बातों से बुरा लगे, हो सकता है कि आज हम जो बोल रहे हैं उस पर मजाक उड़ाओ, मजाक का कमेंट पास करो, हो सकता है। और यही होता है। कहता है ना, झूठ कहे सच कहे जग मारल जाए, झूठ कहे जग पतियाए।
सच का साथ बहुत कम देते हैं। मैं ये देखता हूँ और झूठ में सब विश्वास करते हैं। लेकिन मैं एक ऐसा इंसान हूँ जो हर वक्त सच का सामना करता हूँ, चाहे वो मेरे विद्यार्थी जीवन में हो, चाहे एक शिक्षक जीवन में हो, मैं अपने छात्रों को हर वक्त सच का सामना कराया है। चाहे वो विद्यार्थी, आज बहुत सारे हमारे विद्यार्थी हैं, हमारे छात्र हैं, जो हमें गुरु कहने में शर्म महसूस करते हैं। उसे लगता है कि आज हम प्रोफेसर बन गए, आज हम पीजीटी शिक्षक बन गए, टीचर बन गए, ये तो हमारे सामने कुछ नहीं है, फिर मैं इसे गुरु क्यों मानूं? लेकिन फिर भी मैं इन छात्रों को भी बड़ा प्यार करता हूँ। ऐसा क्यों? आप सोचना, क्योंकि हर इंसान का अपना कर्तव्य होता है। अगर शिष्य कर्तव्य भूल जाए तो गुरु को कर्तव्य नहीं भूलना चाहिए। दूसरी बात, बहुत सारे शिष्य बहुत सारी बातें बोलते हैं। एक गुरु के लिए शिष्य उनके पुत्र और पुत्री के समान होता है। आज भी मैं वही मानता हूँ कि ये हमारे बच्चे हैं, ये गलती करते हैं, ये अभी ना समझ है, लेकिन हम तो गुरु हैं, पिता तुल्य है। माफ करना गुरु का सबसे बड़ा धर्म होता है। तो मैं भी उसी धर्म को निभाता हूँ, चाहे कोई भी छात्र हो, चाहे वो मुझे पसंद करे या ना करे। जब महावीर स्वामी जैन धर्म के प्रतिपादक थे, जब वो जंगल की ओर चले तो कोई उसे प्रेम करते थे, कोई उसे पत्थर मारते थे, लेकिन दोनों के साथ वो समान आदर का व्यवहार करते थे। मैं उसी बुद्धिज्म को पढ़ने वाला हूं, उसी जैनिज्म का पढ़ने वाला हूं। उन तक, उन, उनके तरह तो नहीं बन सकता, लेकिन एक परसेंट तो अपना सकता हूं। मैं किसी बच्चों की बातों का बुरा नहीं मानता हूं, क्योंकि मैं समझता हूं ये बच्चे अभी बहुत कुछ नहीं समझ रहे हैं, नादान हैं। जिस दिन वास्तविक स्थिति को आप समझोगे, हम सब बदल जाएंगे, हम सब में परिवर्तन होगा, हमारा जिंदगी भी बदलेगा। तो आज के लिए इतना ही। और ये सब बात मैंने दिल की बात की है। रुक कर थोड़ा सोचना, आप भी सब कुछ कर सकते हो। जिंदगी में सबसे हाईएस्ट स्टेज पर पहुंच सकते हो। अगर ये सोच रहे हो कि हम ये काम नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल गलत है। मुझे तो दसवीं में मात्र बावन परसेंट आया था, अगर मैं कर सकता हूँ पचास बावन परसेंट टेंथ में लाके, तो आप भी कर सकते हो। मुझे याद है भारत की राजधानी जब मैंने पढ़ाई शुरू किया था, भारत की राजधानी भी पता नहीं थी अच्छे से। भारत के प्रधानमंत्री कौन है, राष्ट्रपति कौन है, उपराष्ट्रपति कौन है, ये भी पता नहीं था। लेकिन अध्ययन के साथ लगातार मेहनत करके हर चीज को सीख लिया, तो आप भी सीख सकते हो। तो आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद।